Hello everyone, welcome to EduTap. So आज हम डिस्कस करेंगे ऐसे क्या रीजंस हैं कि हमें अपना JAIIB का जो अक्टूबर 2024 का अटेम्प्ट है उसे स्किप नहीं करना है। देखिए, बहुत बार ये टेंडेंसी हमारे अंदर आ जाती है कि देखो एग्जाम का हमने फॉर्म तो फिल कर दिया, लेकिन अब जैसे जैसे एग्जाम पास आ रहा है हमारे मन में डाउट आ रहा है कि यार रहने देते हैं, तैयारी तो हुई नहीं है, अक्टूबर शुरू होने वाला है, सितंबर खत्म होने वाला है, तैयारी नहीं है, स्किप कर देते हैं। तो हमें स्किप नहीं करना है, उसके क्या कारण है? सबसे पहले तो अगर आपने पहले कभी कोई अटेम्प्ट दिया था, आपको कुछ तो वहां से नॉलेज गेन हुआ होगा, आपने बीच में कभी कुछ वीडियोस देखे होंगे, हो सकता है आपने कोई कोर्स ज्वाइन कर लिया, चाहे तैयारी फुल नहीं है, कुछ तो उससे आपको मोमेंटम मिला होगा, उसका फायदा उठाओ। चाहे आपको लगता है कि कम तैयारी है, बट स्टिल पेपर को स्किप मत करिए। उसका बहुत बड़ा कारण है, आपको 50 मार्क्स लेने हैं 100 में से। अगर आपको 40 नंबर का पेपर भी आता है, 10 नंबर का भी आपका तुक्का चल जाता है पेपर में, you will be able to clear the examination. चारों पेपर दोगे, है ना, आप अगर चारों पेपर दोगे, एक भी पेपर निकल गया, अगली बार आपको सिर्फ 3 देने पड़ेंगे, जिससे अगली बार आपका एग्जाम प्रेशर कम हो जाएगा, सब्सिक्वेंट अटेम्प्ट्स में आपका प्रेशर कम हो जाएगा। हो सकता है 2 क्लियर हो जाए, है ना, हो सकता है 3, हो सकता है चारों क्लियर हो जाए। लक कुछ लोगों का बहुत काम कर जाता है। तो एक तो अगर आपने ऑलरेडी पढ़ाई थोड़ी बहुत भी शुरू करी है तो उसका मोमेंटम को आप रखिए, अभी बरकरार रखिए, और जितनी भी तैयारी हुई है अटेम्प्ट दे दो, उसका कुछ ना कुछ फायदा ही होगा। अगर एक दो पेपर भी क्लियर हो जाते हैं तो अगली बार फायदा। दूसरा, अगली बार के लिए आपको थोड़ा सा पता लग जाएगा कि पेपर का पैटर्न कैसा होता है, मैं कितने मार्क्स से रह गया, कहाँ से मुझे तैयारी करनी है, है ना। अगर आप मान लो आपके एक सब्जेक्ट में 50 आगे क्लियर, एक में 55 आगे क्लियर, एक में 48 और एक में 43, आपको पता है कि यार 48 तो मैंने ले ही लिए थे, थोड़ा सा और करूंगा 50 हो जाएंगे, 43 तो आ गए, थोड़ा सा और करूंगा तो अगली बार 50 आ जाएंगे। तो फायदा उठाइए, ठीक है। और देखो आपको करियर में ग्रोथ मिलेगा, आपको मॉनेटरी बेनिफिट्स मिलेंगे, उसे क्यों आपने फिर बैकग्राउंड में रखना है? दोबारा से सोचो इस चीज के बारे में कि मैं अगर ये JAIIB एग्जामिनेशन क्लियर करता हूं तो मुझे बेनिफिट्स क्या मिलने वाले हैं, उस चीज को अपने माइंड में रखो कि मॉनेटरी बेनिफिट्स मिलेंगे, एक थोड़ा सा इसके साथ प्रेस्टीज भी एसोसिएटेड है कि देखो एग्जाम के लिए आप जो है आप क्लियर कर चुके हैं, आपको आता है, आप नॉलेजेबल हो, थोड़ा प्रेस्टीज है। फिर JAIIB अगर स्किप करोगे, CAIIB भी डिले कर रहे हो, जब तक JAIIB क्लियर नहीं होगा, CAIIB भी आप सोच भी नहीं सकते हो CAIIB के बारे में। तो जब तक ये नहीं क्लियर होगा, इसको आप डिले करते जाओगे, आप CAIIB को भी क्लियर नहीं कर पाओगे, उसको भी डिले करते रहोगे, तो आपका जो अपॉर्चुनिटी है मॉनेटरी बेनिफिट्स का, आप डिले करते जा रहे हो।
ओके, फिर आपकी रजिस्ट्रेशन फीस कम नहीं है, चार चार हजार रुपए भरनी पड़ती है, सेकेंड थर्ड अटेम्प्ट में भी तेरह तेरह सौ रुपए से ऊपर भरना पड़ता है। तो उसे आप वेस्ट मत करिए। जब आप भर ही दिया है तो आप पेपर जरूर दे के जाइए, आपको पर्सनल सेटिस्फेक्शन और सेंस ऑफ अचीवमेंट मिलेगा। इवन अगर आप एक भी पेपर क्लियर कर पाते हैं, इवन अगर आप फोर्टी प्लस भी आप मार्क्स स्कोर करते हो, आपको ऐसा फील होगा कि ठीक है कम पढ़ने में इतने नंबर आ गए, पूरा पढ़ लूंगा तो पूरा क्लियर हो जाएगा। अगली बार के लिए आपको पैटर्न्स पता लग जाएंगे कि क्या पेपर में आया था, क्या नहीं आया था, कहाँ मुझे प्रायोरिटाइज करना है, कहाँ पे नहीं करना है। तो जब तक कोई ऐसा सडन इमरजेंसी नहीं आता घर में, ठीक है कोई मेडिकल रीजन हो सकता है, घर में कुछ बहुत अर्जेंट है, then it is a different thing. Just because कि हमारे मन में वो डर बैठा हुआ है कि पता नहीं क्या हो जाएगा, उसके बारे में मत सोचिए। क्योंकि देखो इंक्रीमेंट का पेपर है, हो गया ठीक है, बहुत बढ़िया बात है, नहीं हुआ तो it will help you in your subsequent attempts. तो बिल्कुल भी अपना अटेम्प्ट स्किप करने के बारे में मत सोचिए, आपको कुछ ना कुछ पॉजिटिव ही मिलेगा, कुछ नेगेटिव नहीं होगा इस अटेम्प्ट को देने में। हो गया ठीक, नहीं हुआ तो कुछ नेगेटिव तो हो नहीं रहा। तो आपने अगर ऑलरेडी कोई कोर्स खरीद लिया है, मान लो आपने बैच नहीं लगा पाए, कोई बात नहीं, रिकॉर्डेड देख लो, कोई बात नहीं यूट्यूब से देख लो, कर, अभी भी देखो ना, अभी भी आपके पास सोच लो बीस दिन का भी समय है अगर, तो बीस दिन भी बहुत होते हैं। लोग कम समय में पढ़ के भी अगर लक आपका साथ में साथ दे जाए तो पेपर क्लियर हो जाता है, कई बार चारों भी क्लियर हो जाते हैं। So do not skip the examination. अभी हमारा JAIIB का जो super crash course batch two है, तो जिन लोगों ने अभी बिल्कुल भी तैयारी नहीं करी है वो भी ये क्रैश कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। इसमें आपको हमें बारह दिन देने हैं अपने, ठीक है, बारह दिन में आपकी चौबीस क्लासेस होंगी, सुबह शाम सुबह शाम आपकी क्लासेस होंगी एंड आपके सारा हम सिलेबस जितना भी रिक्वायर्ड है एग्जाम को क्लियर करने के लिए उतना कवर करवा देंगे। आपको नोट्स भी मिलेंगे, चैप्टर वाइज एमसीक्यूज मिलेंगे, फुल लेंथ मॉक टेस्ट भी मिलेंगे आपको, मेंटर्स का सपोर्ट भी मिलेगा। तो अभी आपको यहाँ पे प्राइस ज्यादा लग रहा होगा, तो अभी आप देखो JAIIB 80 कोड अगर आप लगाओगे तो 80% आपको ऑफ मिल जाएगा। तो अगर आपको ऐसा लग रहा है ना कि नहीं यार तैयारी नहीं है, तो अभी भी कोई दिक्कत नहीं है, अभी भी आप एक क्रैश कोर्स ज्वाइन करो और आप अभी भी एग्जाम क्लियर कर सकते हैं। अगर आप खुद से भी प्रिपेयर कर रहे हैं तो बिल्कुल हिम्मत नहीं हारनी है, थोड़ा सा थोड़े दिन का एफर्ट और है और आप अपने इंक्रीमेंट की तरफ बढ़ सकते हैं और फिर CAIIB की Preparation भी स्टार्ट कर सकते हैं। बाकी आपको किसी भी तरीके का डाउट होता है, कोई भी आपको इश्यू लग रहा है, तो आप हमें मेल कर सकते हैं at hello@edutap.co.in और इस नंबर पे भी आप कॉल कर सकते हैं। हमारी वेबसाइट है, उस पे जाके आप हमारे कोर्सेज भी चेक कर सकते हैं। इवन अगर आप अगले साल के लिए भी प्रिपेयर कर रहे हैं तो आप हमारा मास्टर कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। So that will be really beneficial. Next year के लिए भी आप एडवांस में तैयारी कर सकते हैं। और अभी भी जिन्होंने फॉर्म भर दिया है, चाहे टेन परसेंट तैयारी हो, जीरो परसेंट तैयारी हो, कितनी भी तैयारी हो, आप पेपर दे के आइए। क्योंकि कई बार जैसे जो ईजियर सब्जेक्ट है आरबीडब्ल्यूएम, आपका कंपेरेटिवली इसका सिलेबस कम है, काफी चीजें ऐसी हैं जो आपने ऑलरेडी आप बैंक में करते हो, PPB में बहुत सारी चीजें ऐसी हैं जो ऑलरेडी आप बैंक में करते हो, तो क्या पता बिना पढ़े ही आपको मेजर पेपर आता हो, ठीक है। तो all the best for examination, बिल्कुल हिम्मत नहीं हारनी है, अच्छे से पेपर दे के आना है, बिना स्ट्रेस के आपको तैयारी करनी है अगले पंद्रह बीस दिन, और अच्छे से आपको पेपर दे के आना है। कोर्स अवेलेबल है यूट्यूब पे, हमारे मैराथन सेशंस होंगे, so that will be quite helpful. So that's it for today, thank you so much.